तो just do research about it, ठीक है। हम जब इंटरव्यू स्ट्रेटजीज की बात करते हैं कि हमें किस तरह से इंटरव्यू के लिए खुद को प्रिपेयर करना है, तो हमारा सारा फोकस उस 10 मिनट या 15 मिनट के टाइम में होता है जो कि हम अंदर जाके ये बात करनी है हमें, ठीक है। वो एक कोर स्टेज होती है ऑब्वियसली सारे प्रोसेस की, लेकिन आपकी तैयारी क्या है उसको लेके, आपका होमवर्क क्या है, आपकी स्टडी क्या है, ठीक है। तो क्या ज़रूरी है, फॉर एग्जांपल मिज़ान बैंक में जॉब आई है, फॉर एग्जांपल अस्करी बैंक में आई है, फॉर एग्जांपल किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आई है, जिस तरह आजकल NaiSubah ने भी ट्रेनर्स की पोस्ट एडवर्टाइज की हुई हैं, तो can any one of you tell me कि क्या एक स्ट्रेटजी आप मुझे बताओगे कि अप्लाई करते हुए इंटरव्यू देने से पहले आपके माइंड में होगी? रिसर्च मैं किस हवाले से कह रहा हूँ? Any one of you can give a quick response to that. कोई बताना चाहे कि रिसर्च क्या हो सकता है, यानी NaiSubah ने पोस्ट कर दी।
सलमान भाई, अ, मैं यहाँ पे बोल- बताना चाहूंगा कि जैसे कि अगर मैंने अ, NaiSubah में अप्लाई करना है तो एटलीस्ट मैं NaiSubah की जो वेबसाइट है, उनके जो गोल्स हैं वो क्या कर रहे हैं, ये थोड़ा सा ओवरव्यू करके जाऊंगा। साथ साथ फिर मैं कुछ अपनी एक्सपर्टीज डिस्प्ले करने के लिए अपने साथ कुछ सैंपल्स लेके जाऊंगा। जो अगर फर्ज कर लें ऑडियो एडिटिंग के कुछ उनके पास रिक्वायरमेंट है तो मेरे पास कुछ ऐसे सैंपल्स होने चाहिए जो वहाँ पे जाके मैं डिस्प्ले कर सकूँ कि भाई ये देखें, ये मैंने प्रोड्यूस किया हुआ है।
हम्म
और ओवरऑल जाने से पहले कॉन्फिडेंट रहना है और जो जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में मैं जा रहा हूँ उसके लिए एटलीस्ट नॉलेज होनी चाहिए कि भाई मैं कहाँ काम करने जा रहा हूँ, उसका क्या अ, मतलब उस पर वो किस स्टेज पे खड़ा हुआ।
हम्म यस एग्जैक्टली, एब्सोल्युटली। देखिए, जब आप किसी भी जगह पे जाते हैं, हम समझते हैं कि हम इस पोजीशन के लिए एलिजिबल चुके हैं, हमारी रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशंस हैं, जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, हम उस पर पूरा उतरते हैं, तो हम इंटरव्यू में चले गए। जो भी कंपनी है, जो भी इंस्टीट्यूट है, जैसा शयान ने बताया, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, you have to be fully aware with the ongoing process, with the services they deliver, ठीक है। और ख़ास तौर पे उस ऑर्गेनाइजेशन के एक पर्टिकुलर आप एरिया में अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, बट it doesn't mean कि आपको बाकी उसका ना पता हो। It always leaves a very good impression on the employers, on the interviewers कि यार इनको तो हमारा पता है, ठीक है। आपसे अगर सवाल होता है इन द इंटरव्यू, अच्छा जी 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 जी
इसकी छोटी सी एक मिसाल, सॉरी टू बॉदर you, इसकी छोटी सी एक मिसाल देना चाहूंगा कि हम कहते हैं कि जी हमने कॉल सेंटर में अप्लाई किया, फॉर फॉर इंस्टेंस हम हॉस्पिटल के कॉल सेंटर में जा रहे हैं। अब हम तो माइंड बना के आ रहे हैं कि जी कस्टमर्स आएंगे हमारे पास, को कहते हैं कोई डॉक्टर का अपॉइंटमेंट होगा या ये चीज होगी, पता चलता है वहां जाके जी आपको टेली सेल्स करनी है, जो मेडिसिन बेचनी है। आपने माइंड बनाया हुआ था कॉल सेंटर का, लेकिन वो जाके निकला कि जी टेली सेल्स, तो फिर आप वहां पे बिल्कुल स्टक हो जाएंगे।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, क्योंकि आपको जब अच्छे तरीके से पता होगा, ये बड़ा एक पॉजिटिव जेस्चर आपकी तरफ से जाता है और इम्प्रेशन जो है पॉजिटिव बड़ा क्रिएट होता है। अच्छा इसको पता है, अच्छा what do you know about Nai Subah, आप कहते हैं ऑब्वियसली जी ये आ, इसका एक डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम है, कोर्सेज का, अच्छा बस यही है और कोई नहीं है। लेकिन आप कहेंगे नहीं नहीं, I know that they have their ILP independent living program, on campus programs में आप लोग ये ये करा रहे हैं, आपका ये प्रोजेक्ट है, आपका टाइम आउट है, ठीक है, इसके अलावा आपके मोबिलिटी ओरिएंटेशन का सब्जेक्ट है, ऑनलाइन के ये ये बैचेस हैं, ऑन कैंपस के ये हैं। तो that basically means कि you you have the details. इसी तरह आप किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में जा रहे हो तो आपको उस डोमेन की मालूमात होनी चाहिए। Many years ago I applied for the post, ये पेफ में डिप्टी डायरेक्टर की सीट आई, uh, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन है, तो काफ़ी बड़ा ऑल ओवर द पंजाब उनका स्ट्रक्चर है। तो जब उन्होंने कुछ इंटरव्यू में मुझसे चीज़ें पूछी तो मैंने उनको बताया कि ऑब्वियसली आपकी ये वाली ब्रांचेस भी तो हैं, आपकी वहाँ पे भी है, साउदर्न में आपकी इतनी है। जब उन्होंने कहा कि हमारे पास सेंट्रल में तो रिक्रूटमेंट्स के लिए अब जगह नहीं है, बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो फिर मैंने उन्हें कहा कि आपकी सात जो ब्रांचेज हैं सदर्न पंजाब में, उसमें तो इतनी इतनी पोजीशन शो हो रही है वेबसाइट में, फलां पे इतना हो रहा है। तो दे वर रियली मतलब इम्प्रेस कि मुझे सारा पता, और इस बात पे उन्होंने मेरी तारीफ भी की, although they did not hire me, लेकिन ये है कि मेरी इस चीज़ को लेके एक पॉजिटिव मैं उनके ऊपर इम्पैक्ट क्रिएट कर पाया। इसलिए आप किसी बैंक में जाएं, किसी भी जगह पे जाएं, तो आपको उसका एग्जिस्टिंग जो स्ट्रक्चर है आपकी जॉब से रिलेटेड भी और ओवरऑल ओवरऑल भी जो लिंक्ड अप डोमेन है, कुछ ना कुछ आपको पता होना चाहिए। तो ये जो उस जगह की से रिलेटेड रिसर्च है, नॉलेज है, अवेयरनेस है, डिटेल्स हैं, अगर आप के पास वो होगा तो that will obviously create a positive impact. अच्छा जी, फिर one of the important strategy, हम लोग मॉक सेशंस कर रहे होते हैं, ठीक है। समटाइम्स हमारे यहाँ इसकी इतनी वैल्यू uh, नहीं उसको दी जाती कि यार ठीक है जो रियल टाइम फील है ऑब्वियसली उसका तो कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, नेमल बदल नहीं है। लेकिन one of the important strategies is to have an experience कि जहाँ पे आप किसी सीनियर को सही चले, घर में अगर बहन भाइयों के साथ, अम्मी अब्बा के साथ आपको वो वाली रियल फील नहीं आ रही, तो you can go to any of your senior. उसमें आप स्ट्रेटजी के तौर पे ये भी ज़रूर देखें कि आपके इर्द गिर्द जो मेंटोर्स हैं, बेसिकली हमारा ज़्यादा फोकस है बीइंग visuallyimpaired, क्या स्ट्रेटजीज हो सकती हैं, तो उसमें देखें अगर आपने किसी लेक्चरर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, ठीक है, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के अंडर आई हैं या सिंध सर्विस कमीशन के अंडर आई हैं, कोई सीट्स एडवर्टाइज हुई हैं, तो कोई ना कोई आपके इर्द गिर्द आपके सर्कल में होगा जो उस प्रोसेस को सक्सेसफुली करके सरमाउंट करके पहुंचा हुआ है, who is lecturer, who is serving lecturer, ठीक है, visuallyimpaired, तो आप उनके पास जाएं, उनसे पूछें कि यार अच्छा आपका इंटरव्यू में किस तरह था, आपने तैयारी किसने की थी। It really helps us out. हम समटाइम समझते हैं कि हम किसी से पूछेंगे, किसी से बात करेंगे तो वो कहेंगे कि शायद इसको आता नहीं, ठीक है। Being confident is really good but being over confident isn't. So you have to go to, you know, get some help from your senior, from the mentors, even from your teachers. जाहिर है आपको भी जिन्होंने पढ़ाया है, जिनसे आपने डिग्रीज ली हैं, वो भी सारे इंटरव्यूज के प्रोसेस से गुजर के हायर्ड हुए होंगे ना, तो आप उनसे पूछें और उनके साथ आप मॉक सेशन रख लेते हैं। ओके सर आप ठीक है, दो तीन आप टीचर्स को बिठा लें, ठीक है, जस्ट गिव योरसेल्फ फीलिंग कि आपके सामने there is a panel in front of you asking questions, तो आप किस तरह से आप क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। उसके दो फायदे हैं, एक तो वो लोग इस स्टेज से गुजरे होते हैं, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट वही कुछ होगा, इट नेवर हैपन्स, ठीक है। अगर दस इंटरव्यू हो रहे हैं तो चाहे वो उन्नीस बीस का फर्क हो, एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, क्वेश्चंस भी सेम नहीं होते, लोग भी सेम नहीं होते, लेकिन एक जो ओवरऑल कंडक्ट है, एक जो सीक्वेंस है, एक जो पैटर्न है, वो कहीं ना कहीं सेम फॉलो हो रहा होता है। सो दैट्स वाई ये मॉक सेशंस की प्रैक्टिस और प्लस कोई मेंटरशिप लेना अपने सीनियर से, खास तौर पे वो जो उसी डोमेन के अंदर सक्सेसफुली जिन्होंने जॉब्स ली होती हैं, तो that always always proves highly beneficial. अच्छा, कोई यहाँ पे मुझे बताए कि अगर किसी ने इंटरव्यू के लिए गया है तो उसकी कोई ऐसी टिप, अभी तक जो मैंने बातें बताई हैं उसमें से कोई या एनी अदर एडिशनल चीज जो है जिसने उसको बड़ा पॉजिटिवली सर्व किया हो, प्रोडक्टिवली हेल्प आउट किया हो।
Um, sir, I would like to say something.
Ji ji,
Uh, sir, firstly, I'm Sikandar Ali, and I went uh, to the an interview in GC University regarding my uh, BS program.
okay Okay,
तो वहाँ पे जो इंटरव्यू का, जैसे आपने कहा ना कि आपको बैकग्राउंड नॉलेज होना चाहिए कि आप किस पोस्ट के लिए जा रहे हो और किस फील्ड में।
हम्म,
तो आल्दो मुझे जीसी के बारे में कुछ मालूम था, अपनी डिग्री के बारे में मालूम था, लेकिन जो उनका इंटरव्यू का एक क्राइटेरिया था वो टोटली क्वेश्चन बेस्ड था। लाइक मैं, वो मुझसे एक सवाल करते थे, जब मैं आंसर देता था तो मेरे आंसर से वो अगला क्वेश्चन निकालते थे। इसके लिए कोई स्ट्रेटजी भी है, क्यूबिक होता है, I think, I don't know क्या होता है वो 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 क्राइटेरिया, लेकिन हमें एज अ एक इंटरव्यूअर हमें अ, ये चीज देखनी है, इंटरव्यू, आई एम सॉरी, तो ये चीज देखनी चाहिए कि इंटरव्यू इस तरह का भी हो सकता है कि वो हमारी डिस्कशन से भी वो सवाल ले सकते हैं कि मैंने कहा कि I serve in call center two years, तो वो फिर मुझसे पूछेंगे what kind of call center.
ओके,
तो जाहिर अगर मैंने कुछ ऐसे एफिशिएंसी के लिए कहा तो फिर तो कहते हैं ना कि लग गए।
हम्म,
That thing is really matter sir.
okay, Okay, that was your experience. Okay, fine.
Sir मैं एक छोटा सा वाकया यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। अ, एक इंटरव्यू के लिए कॉल आई, ठीक है, और उसमें मल्टीपल कैंडिडेट्स थे जिन्होंने इंटरव्यू जिनको इंटरव्यू करने जा रहे थे।
जी शान, श्योर।
तो कुछ भी नहीं होता था, अ, जाते थे इंटरव्यू देते थे। अब एक बंदा थोड़ा सा घर से जो लड़ झगड़ के गया, ठीक है, कि यार, और उसके थोड़ा सा ना टॉक्सिक माहौल था, हर वक्त बाबा ने इसको टॉन्ट करना कि बेटे ये लाइट बंद करो, वो बंद करो, ये इसको मैनेज करो, इस तरह मैनेज करके रखो। अच्छा, अब वो अ, क्या कहते हैं, इंटरव्यू हॉल में दाखिल हुआ तो बिल्कुल खाली, बिल्कुल हॉल पड़ा हुआ था। अब वो क्या किया, जैसे हॉल में दाखिल हुआ और इंटरव्यू था फर्स्ट फ्लोर पे, तो वहां पे कुछ फैंस और कुछ बिजलियां, कुछ ट्यूबलाइट्स जल रही थी एक्स्ट्रा खामा खा।
हम्म।
अब वो क्या कहते हैं, उसने बिजली पंखों को बंद किया तो ऊपर चला गया, और जैसे ही वो रूम में पहुंचा, नॉक किया कि सर मैं इंटरव्यू के लिए आया हूँ, तो उन्होंने बैठते साथ ही बोला कि जी यू आर सिलेक्टेड।
हम्म।
कहते हैं सर आपने तो मुझे इंटरव्यू किया ही नहीं है। कहते हैं हाँ, हम लोग ने ये चीज़ क्या कहते हैं मॉनिटरिंग कर रहे थे कैमरे के ज़रिए, और तमाम कैंडिडेट्स आए, उन्होंने आके इंटरव्यू दिया और कुछ किसी ने कोई बॉदर नहीं किया उस लाइट को, उस पंखे को बंद करने के लिए, और वो आके इंटरव्यू दे के चले गए। हमें एक रिस्पॉन्सिबल बंदा चाहिए था कि जो कि हमारी कंपनी को अपनी कंपनी समझ के एहसास करके उसको ओनरशिप ले, तो you are selected for the job.
hmm.
तो बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें भी होती हैं, कुछ ऐसे जेस्चर्स भी होते हैं कि वो इंटरव्यू नोट कर रहा होता है कि भाई आया।
डेफिनेटली।
अब जैसे मैंने जब कॉल सेंटर में इंटरव्यू दिया था तो मुझे उन्होंने सिर्फ और सिर्फ चार घंटे के लिए बिठा के रखा था। अब जब चौथे घंटे के बाद मेरी बारी आई तो कहते हैं जी, मेरा मुश्किल से पाँच मिनट लगे इंटरव्यू में, कहते हैं यू आर सिलेक्टेड।
हम्म।
मैं कहा बाकी पर पता चला तो बाद में जब मेरी हायरिंग हो गई और कुछ अर्सा जब लोगों से बॉन्डिंग हुई तो उन्होंने बताया था कि यार हम लोग सिर्फ ये, क्योंकि कॉल सेंटर में पेशेंट्स चेक होता है, तो पेशेंट्स चेक करने के लिए हमारे पास यही होता है कि हम उसको बिठा देते हैं बस दो ढाई घंटे बिला फजूल में बैठा रहे तो उसका खुद ही पता चल जाता है कि क्या टेम्परमेंट इसका कितना है।
हम्म। हम्म। हाँ, राइट राइट। जी बिल्कुल ऐसे ही है, different people have different experiences. तो at the end of the day something that matters the most वो यही कि आप अपने ओन पे कोशिश करें कि वेल प्रिपेयर्ड होके जाएं। समटाइम्स आपका इंटरव्यू आपकी एक्सपेक्टेशन के बरक्स बहुत शॉर्ट सा इजी भी हो जाता है, और समटाइम्स आप जितना एंटिसिपेट कर रहे हैं उससे कहीं गुना ज़्यादा आपको थोड़ा सा टफ टाइम मिलता है, इन द वे कि वो काफ़ी लेंथी भी हो जाता है and there is a barrage of question that you know you need to face. तो आप हर तरह के सिचुएशन के लिए अगर वेल प्रिपेयर्ड रहेंगे तो कहीं ना कहीं you will be able to tackle the situation. अच्छा, मूविंग ऑन, अभी हम बात कर रहे थे कि इंटरव्यू रूम में से एंटर होने से पहले की कुछ स्ट्रेटजीज, ठीक है, जिस तरह अभी हमने रिसर्च की बात की, मेंटरशिप लेने की बात की, मेंटोरशिप, और कहीं ना कहीं आपने मॉक इंटरव्यूज़ की भी प्रैक्टिस करनी, मॉक सेशंस की। अच्छा, उसके बाद जो बहुत ज़रूरी है वो है नेटवर्किंग। आपकी नेटवर्किंग कितनी अच्छी है। देखें, हम अपने पर्सनल कैपेसिटी के ऊपर अपने इंडिविजुअली स्पीकिंग इंटरव्यू को फोकस कर रहे होते हैं अपने एरिया पे, विच इज़ गुड, उसकी वर्थ अपनी जगह। लेकिन क्या आप ऐसे फॉरम्स के ऊपर हैं जहाँ पे लोग टिप्स शेयर कर रहे होते हैं, मटेरियल शेयर कर रहे होते हैं, एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे होते हैं कि how they become the successful professional, specially when it comes to you know dealing with the interview stage. तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है कि आप अपने आप को कनेक्ट करके रखें ऐसे नेटवर्क के साथ भी। लिंक्डइन बड़ा अच्छा है, उसमें आप ना सिर्फ अपनी प्रोफाइल्स को, अपने जो भी ऑलरेडी अगर आप किसी प्रोफेशन में हैं, देखो अगर हम किसी प्रोफेशन में चले भी जाते हैं तो we always need to excel further. ऐसा नहीं कि हम एक जगह पे चल रहे हैं तो हम समझें कि that is our final destination. तो कहीं ना कहीं प्रोफेशनली आपकी ग्रोथ चल रही होती है, तो उस चीज़ को लेके भी ऐसे फॉरम्स के ऊपर एक तो आप अपने आप को अपडेटेड कर रहे होते हो अपनी प्रोफेशनल डिटेल्स, और अगर आप अभी तक प्रोफेशनल डोमेन्स में नहीं हो, if you are a stage where you are looking for your first job, तो वहां पे भी लिंक्डइन हो गया, दूसरे ऐसे हो गए फॉरम्स, आजकल फेसबुक पे बहुत से पेजेस आपको मिल जाते हैं जहां पे लोग जो हैं they are helping each other out, useful notes का एक्सचेंज हो रहा होता है, आइडियाज हो रहे होते हैं। Now there are series of channels on YouTube कि जहां के ऊपर आपको सक्सेसफुल इंटरव्यू की टेक्निक्स मिल रही होती हैं। तो ये सारे जो चैनल्स हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, नेटवर्क्स हैं, इसके साथ भी आप खुद को क्लोजली कनेक्टेड रखोगे तो कहीं ना कहीं आपकी किसी भी जगह पे फिजिकली जाए बगैर जो है वो आप कोचिंग ले रहे हो, तो वो कोचिंग बड़ी ज़रूरी है। And in the process obviously this all will be building your confidence also. Okay, अच्छा जी, फिर जो है ऑब्वियसली हम ड्रेसअप कैसे होना है, इस पे हमने पिछले इंटरव्यू में काफ़ी बात कर ली कि आपने टाइमली पहुंचना है, टाइम कॉन्शियस होना है। अगर मेरे जैसा बंदा जो इतना पंक्चुअलिटी को फॉलो नहीं भी करता तो उसको भी उस दिन ये मेक श्योर करना है कम से कम वो आधा घंटा पहले पहुंचे, नौ बजे टाइम है तो एट थर्टी पे पहुंचे। सो, ये सारी टिप्स मैंने डिटेल में बताई हुई हैं, उनको मैं रिपीट नहीं करूंगा। On the day of interview क्या क्या हमें करना होता है, ठीक है, उसकी हमारी उधर यूट्यूब पे रिकॉर्डिंग भी पड़ी हुई है, आप उधर सुन सुन सकते हैं। अच्छा, एक चीज होती है क्योंकि sometimes we need to appear in, कोई बोलना चाह रहा है? एनीवेज ओके, ये माइक्रोफोन म्यूट कर लें, किसी का बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है।
So sometimes we have to digitally appear in an interview, ठीक है। तो उसके लिए बीइंग visuallyimpaired एक और स्ट्रेटजी, एक और इम्पॉर्टेंट स्टेप कह लें, एक्सरसाइज बड़ी ज़रूरी होती है। वो क्या है कि टेक्नोलॉजिकली कंपैटिबिलिटी को मेक श्योर करना, एक्सेसिबिलिटी को रादर मेक श्योर करना, ठीक है। समटाइम्स हमें कहा जाता है कि आपका इंटरव्यू थ्रू जूम होगा, समटाइम कहा जाता है कि आपका माइक्रोसॉफ्ट टीम पे होगा, ठीक है, गूगल मीट व्हाटसोएवर। इंटरव्यू के टाइम से पहले पहले हमें मेक श्योर करना है कि अगर हमारा इंटरव्यू ऑनलाइन है और किसी स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म पे है, अगर तो वो हमारे लिए ट्राइड एंड टेस्टेड है, जिस तरह जूम के आपने
सलमान भाई मैं म्यूट ऑल पार्टिसिपेंट कर रहा हूँ, फिर आप अपने आप को म्यूट कीजिएगा।
जी, या मैं देख ले
सलमान भाई अनम्यूट कर लें अपने आप को।
जी, आवाज़ आ रही मेरी शयान?
जी आ रही है।
ओके। सो मैं बात कर रहा था कि testing of platform if we are appearing in in interview online, ठीक है। अब जिस तरह अ, कुछ अर्सा पहले मैं टीम को यूज़ नहीं करता था, तो खैर वो इंटरव्यू तो नहीं, एक सेशन था सडन, तो मुझे थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, यानी it took me ten minutes. वो अच्छा इंप्रेशन क्रिएट नहीं होता अगर वो मेरा कोई सीरियस इंटरव्यू होता और उस वक्त होस्ट या पैनल मेरा वेट कर रहे होते और मैं उन्हें कहता कि जी मुझे मेरे स्क्रीन रीडर के साथ प्रॉब्लम आ रहा है, मैं अभी एक्सप्लोर कर रहा हूँ, टेस्ट कर रहा हूँ, ज़रा मैं मुझे just give me some time, तो वो पहले ही मेरी थोड़ी सी नेगेटिव मार्किंग हो जाती। सो, आप ये मेक श्योर करें कि आपकी जो एक्सेसिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू के साथ जिस प्लेटफॉर्म के ऊपर आपका होना जा रहा है वो भी आप एज ए यूजफुल स्ट्रेटजी उसको पहले से देख के रखें, ताकि हम मैक्सिमम हद तक कोशिश करें। क्योंकि ये याद रहे जो लोग इतना ज़्यादा फेमिलराइज नहीं होते विद अस और how we operate certain things technologically speaking, तो उनको हमें कोई ऐसा इंप्रेशन नहीं देना, ठीक है, कि भाई आप सही सोच रहे हैं, हम तो बेचारे वाकई हमसे तो ये भी नहीं यूज़ होता, हमें स्क्रीन रीडर के साथ हम ये नहीं एक्सेस कर पाते। सो हमें कम से कम ऐसी कोशिश करनी कि हम ऐसा कोई वीक पॉइंट उनको दें।
तो इसलिए टेस्ट टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ज़रूरी है। अच्छा, फिर जो है अब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं समझता हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक पार्ट है इंटरव्यू का, ऑब्वियसली हम सारा फोकस हमारा आज के डिस्कशन का <clears throat> बीइंग visuallyimpaired इंटरव्यू ही है, तो उसमें बहुत ज़रूरी है।
शाम को शाम में चाय के शाम की चाय के लिए जाते हैं, थोड़ी देर बाद जाते हैं।
आ, मिस निगत, आपका माइक्रोफोन ऑन है।
तो गर्मी में।
हेलो मिस निगत, आपका माइक्रोफोन ऑन है। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ? सो सॉरी अबाउट दैट। अब ये देखें, हाँ, इससे ये भी टेक्निक हमें पता चलती है कि we also need to be mindful of the fact कि हमारा अननेसेसरी माइक्रोफोन भी अनम्यूटेड ना हो जब हम कोई इंटरव्यू दे रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल समटाइम दो तीन लोग हैं इकट्ठे या कोई इस तरह पैनल डिस्कशन हो रही है, तो अननेसेसरी अगर हमें अपने बैकग्राउंड में कोई बात करनी है या हमें कोई बुला रहा है या कोई इस तरह का अननेसेसरी थोड़ा नॉइजी एटमॉस्फेयर है, तो उस वक्त आप मेक श्योर करें कि आप माइक्रोफोन आपका उसी वक्त अनम्यूटेड हो when you have to speak, when you have to respond. Okay, अब आप इंटरव्यू बेसिकली आपका दिन आ गया, आपका टाइम आ गया भाई इंटरव्यू में जाने का, कुछ और ना समझिएगा, अल्लाह ताला आप सबको लंबी जिंदगी दे। So what one thing that you will enter with in your mind, Sikandar या कोई और बताना चाहे कि पहली एक पॉजिटिव अप्रोच आपकी क्या होगी? आप इंटरव्यू के लिए चले गए हैं तो उसमें जो आप क्या आप समझ के गए हैं, आप अपने आप को समझा के गए हैं कि मुझे इस तरह से अपना कंडक्ट रखना है। एक चीज, कुछ लोग ड्रेस कॉन्शियस होते हैं, कुछ लोग अपने पोस्चर्स को लेके जैसे होते हैं, कुछ लोगों की मोबिलिटी ओरिएंटेशन रिलेटेड वो कॉन्शियस होते हैं, कुछ लोग अपनी कम्युनिकेशन वाइज कॉन्शियस होते हैं। तो कोई one factor, one element, one plus that you would like to carry, वो कौन सा होगा या कौन सा होता है या कौन सा था अगर आपका कोई पास्ट एक्सपीरियंस है?
सर फर्स्ट ये है कि knock the door and ask the permission, would you like to, yes sir, may I come in sir? तो लाइक जेंटल वे में, पोलाइट वे में, आहिस्तगी के साथ, ये नहीं कि धड़ल्ले से चेयर पे जा गिरना, बल्कि
तो अगर दरवाज़ा खुला ही हो तो फिर आप बंद करके नॉक करेंगे?
फिर फिर वो इजाजत लेंगे, sir may come in sir.
Okay good, यानी your your focus will be on mannerism basically.
तो after Exactly sir.
Okay,
Then उसके बाद जब हम बैठ जाएंगे, sir thank you so much sir for calling me on interview, तो उसके बाद जो भी डिस्कशन होगी देन वो will do.
hmm hmm good. Anyone else?
कोई एक चीज जिसका आप ध्यान रखना चाहोगे जो आपकी माइंड में चल रहा होगा कि यार इस चीज़ को लेके ऑब्वियसली मुझे कोई ऐसा नेगेटिव जेस्चर नहीं देना। बाय the way आप ये भी ज़रूर मेक श्योर करेंगे कि आपके पास आपकी वाइट केन हो, क्योंकि समटाइम्स हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि हमें गाइड ही लेके जाएगा। अगर गाइड हो भी, अगर कोई ऑफिस पियोन है, ऑफिस बॉय है who can actually assist you, लेकिन उसको भी इतना ज़्यादा पता नहीं होता। हो सकता है वो आपको सही से गाइड ना करे, हो सकता है वो आपको ठीक तरीके से बताए ना, ठीक है, हो सकता है वो आपको इस हवाले से जो है वो आ, उस वो इतना ट्रेंड ही ना हो कि किस तरह से आपको उन्होंने लेके जाना है, कुर्सी पे बिठाना है। तो इट्स ऑलवेज एडवाइजेबल कि आप जो है वाइट केन जो है वो ज़रूर अपने पास रखें, ठीक है। एनीवेज मूविंग ऑन, अब आप जब इंटरव्यू में चले गए हैं, just a second, just give me thirty second.
जी सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही।
सर ने कहा है कि थोड़ा सा वेट करें और he'll be back soon.
Okay thank you.
Ji, I am really student, sorry everyone. Okay, so am I audible? Please can anyone tell me? Okay Ji,
Absolutely sir.
जी सर, आवाज़ आ रही है।
ओके ओके। सो अब मैं बात कर रहा था एक इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट। देखें, हम हमेशा से हम भी कहीं ना कहीं कॉन्शियस हो रहे होते हैं, एक्स्ट्रा कॉन्शियस होने की कोशिश भी करते हैं कि हमारा जो डिसेबिलिटी फैक्टर है, विजुअल इम्पेयरमेंट फैक्टर है, no matter however skills we possess, no matter हमारी क्वालिफिकेशन जितनी भी सूटेबल हो और हम अपने लिहाज से खुद को कितना ही आइडियल और सूटेबल कैंडिडेट क्यों ना समझ रहे हों, जो एम्प्लॉयर हैं, जो इंटरव्यूज हैं, इंटरव्यूअर्स हैं रादर, उनके माइंड में ये डाउट, ये स्केप्टिसिज्म चल रहा होता है, उनकी स्केप्टिकल अप्रोच होती है। ठीक है, हमारी उनके पास क्रेडेंशियल पड़े हुए हैं, आपका जीपीए फोर आउट ऑफ फोर क्यों ना हो, आपके डिप्लोमाज, आपके सर्टिफिकेशन भी उनको शो हो रहे हों, पर just unfortunately just because of you know lack of awareness कहीं ना कहीं वो समझ रहे होते हैं कि ये किस तरह करेंगे। ठीक है, and that is the most technical and complicated part in the interview. कुछ लोग जो हैं वहां पे उस पार्ट को सही से एड्रेस नहीं कर पाते। ठीक है, हमें पता है कि हम सर्टेन टास्क जो है टेक्नोलॉजिकली स्पीकिंग परफॉर्म कर सकते हैं, we do have the alternative option. ठीक है, स्क्रीन रीडर्स को लेके, एक्सेसिबल टेक्नोलॉजी को लेके solutions are there, but only we know those things. हम अपने माइंड में जितना ज़्यादा कॉन्फिडेंट हों, लेकिन we have to satisfy the interviewers. तो वहां पे आपने बड़ा स्ट्रेटेजिकली और इंटेलिजेंटली और बड़ा रिलैक्स वे के अंदर उनको कन्विंस करना होता है। ठीक है, आपने सिर्फ ये नहीं बताना कि अगर आपको एक क्वेश्चन है कि ये आप किस तरह करेंगे, अच्छा आप आए जाएंगे कैसे, हमें तो वो एंट्रीज करनी होती हैं, वो किस तरह करेंगे कंप्यूटर में। आप चाहे जितना मर्जी करें कि वो सर मैं स्क्रीन रीडर से कर लूंगा, उनको यही नहीं पता क्या मतलब स्क्रीन रीडर क्या या ये वो। ठीक है, आपने जस्ट ये नहीं कहना कि मैं कर लूंगा, you have to properly explain how would you do that. ठीक है, और इस चीज के लिए मैंने लास्ट टाइम भी बात की थी, some time there may occur a situation के जहां आपसे डेमो भी ले लिया जाए। ठीक है, कुछ इंस्टेंसेस ऐसे हुए हैं जिस तरह सोशल वेलफेयर की जॉब हुई बड़े लोगों की एज मेंटोर्स, आपको पता होगा, वहां पे लैपटॉप के ऊपर डेमोस भी लिए गए। अच्छा आप हमें वेबसाइट खोल के दिखाएं, अच्छा आप किस तरह एक्सेल में किस तरह आप काम करेंगे, आपको क्या पता कि बी थ्री वाले कॉलम में क्या लिखा हुआ है, सी वन में क्या है, वगैरह वगैरह। सो, अगर तो आपकी जॉब कुछ इस तरह की है जिसमें टेक्निकलिटी इन्वॉल्व है, जिसमें असिस्टिव टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है, तो आप अपनी इस तरह के इक्विपमेंट को, लैपटॉप वगैरह को भी साथ रख सकते हो कि अगर फिर भी उनकी सेटिस्फेक्शन ना हो आफ्टर द वर्बल एक्सप्लेनेशन, तो फिर they might ask you to give some demo, ठीक है। और ये याद रहे कि आपकी ये जो इंटरव्यू के पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, मैक्स थर्टी मिनट्स, ये जो टाइम है, this is the only time where you have to basically break the shackles. या तो आप उन्हें कन्विंस करके उठेंगे या obviously unfortunately you will lose this opportunity. तो वहां पे आप अपनी तरफ से जरूर ले जाओ। Yes there is a possibility कि सेवन आउट ऑफ टेन टाइम्स आपको से वो लैपटॉप पे कुछ भी ना करवाएं, लेकिन आप अपने साथ लेके जरूर जाएं, भले ही बाहर बैग रखवा दें। अगर वो आपको कहेंगे जी अच्छा, अगर आप हम आपको कहें कि आप हमें करके दिखाएं जो आप कह रहे हैं, तो आप कहेंगे yes sir if you allow me, तो बाहर मेरा लैपटॉप है या आप, आपके साथ भी हो तो आप उनको इस तरह से लाइक डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा देते हो, ठीक है। सबसे बड़ा कंसर्न होता है टेक्नोलॉजी का, आप उन्हें बताएं and then come up with the example. Sir फलां कंपनी में इतने विजुअली इंपेयर्ड सर्व कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अभी मैंने बात की अस्करी में इस तरह उन्होंने एप्लीकेशंस मांगी हुई हैं, तो डिसेबिलिटी बेस्ड भी जब जॉब्स एडवर्टाइज होती हैं, ठीक है, फॉर पी डब्ल्यू डीज बेसिकली, तो उसमें भी एम्प्लॉयर की ये कोशिश होती है कि मैं फिजिकली चैलेंज्ड बंदे को रख लूँ, विजुअली इंपेयर्ड को ना रखूँ, ब्लाइंड को ना रखूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो लोग एंटी वी आई होते हैं, एंटी ब्लाइंड होते हैं, because they have their own doubts कि यार ये इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड काम इन्वॉल्व हैं, ये कैसे करेंगे देखे बगैर। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आपने बड़ा स्मार्टली, बड़ा इंटेलिजेंटली अपने आप को प्रिपेयर्ड करके जाना है कि आप लॉजिकल आंसर्स दो और उन्हें एग्जाम्पल्स दो। जैसे अस्करी में अगर आपसे कोई पूछता है तो आप कहें sir you can check with the record, इस वक्त मिज़ान के अंदर, इस वक्त स्टैंडर्ड चार्टर्ड के अंदर there are some other banks where visually impaired are already doing the jobs and they are handling these things efficiently using technology, so why not me? अच्छा, आप अगर आपको कोई कह रहा है कि आप एज टीचर एज लेक्चरर कहीं अप्लाई कर रहे हो, तो आपको कोई इंटरव्यू कह देता है कि जी आप किस तरह करेंगे, आजकल तो मल्टीमीडिया यूज हो रहे होते हैं, पावर पॉइंट पे प्रेजेंटेशन भी टीचर्स दे रहे होते हैं, तो इसलिए फिर again they have their doubts. तो वहाँ पे भी आप ना सिर्फ अपनी डेमोन्स्ट्रेशंस उन्हें ऑफर कर सकते हैं, उन्हें एक्सप्लेन कर सकते हैं, कर सकते हैं कि I am trained enough in assistive technology के सर ये मैं सारा कुछ खुद कर सकता हूँ। इस तरह with the help of our screen reader program, जो कि स्क्रीन के ऊपर सब कुछ पढ़ता है, हम पावर पॉइंट, एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ये सब के सब टूल्स हम इंडिपेंडेंटली और एफिशिएंटली यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप मेरा डेमो ले सकते हैं। Plus give them the examples. Examples बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है, कि कोई ऑलरेडी ऐसे प्रेसिडेंट्स हैं, ठीक है। आप कहें अगर जीसी यूनिवर्सिटी में जॉब आई तो आप कहें सर फलां डिपार्टमेंट में ऑलरेडी आपके लेक्चरर काम कर रहे हैं और इसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करके वो इंडिपेंडेंटली कर सकते हैं, आप उनके एचओडी से रिपोर्ट लें। अगर उस कॉलेज, उस यूनिवर्सिटी, उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के अंदर अगर कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं भी है which makes the case little difficult, तो आप उन्हें कह दें कि सर फलां फलां यूनिवर्सिटी में कॉलेजेस में भी पढ़ा रहे हैं लोग, examples are there, such cases already exist where visually impaired are working as successful lecturers. So इस तरह आपने कन्विक्शन के साथ उनको बताना है। कोई अगर आपको ये कहता है कि अच्छा कॉल सेंटर की जॉब बड़ी ट्रिकी है, इसमें फलां सॉफ्टवेयर होता है, तो शयान भाई इधर मौजूद हैं या जो और भी टेक्निकली चीज़ों के एक्सपर्ट हैं, तो अगर एज कैंडिडेट आप भी जा रहे हो तो आपको भी अवेयरनेस होनी चाहिए कि आप उन्हें बताएं कि सर फलां फलां लोग इस तरह एज एजेंट इन डिपार्टमेंट्स में काम कर रहे हैं, हमारा ये जो स्क्रीन रीडर है हम इसकी मदद से सॉफ्टवेयर चला लेते हैं, ठीक है। उसमें आजकल लोगों ने ऐसी सेटिंग भी की होती है कि एक ईयरफोन लगाया होता है, एक तरफ जॉज की आवाज़ आ रही होती है या स्क्रीन रीडर जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो जिसकी आप कॉल ले रहे हैं। So things things can be manage. तो ये काफ़ी ट्रिकी पार्ट होता है कि जब आपसे वो पूछते हैं कि आप ये कैसे करेंगे, ये पर्टिकुलर चीज़ कैसे करेंगे, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं और आप उनको कन्विंसिंगली आंसर नहीं कर पाते। अच्छा, फिर मोबिलिटी ओरिएंटेशन वाइज एक चीज़ होती है कि आप आए जाएंगे कैसे, ये तो बड़ा रशी एरिया है, ट्रैफिक को कैसे मैनेज करेंगे। किसी से मैं चले मैं सवाल करता हूँ जी, ये सवाल मैं कर रहा हूँ, ठीक है, आप अपने आप को इस वक्त जैसे assume you are here as an interview, और मैं आपको कह रहा हूँ कि जी अच्छा आप NaiSubah में जॉब करना चाहते हैं तो हमारा फिजिकली इधर आना जाना पड़ेगा, तो यहाँ तो बड़ा रशी एरिया होता है, आपको कराची की ट्रैफिक का पता है, यहाँ तो अच्छे भले नहीं मूव कर पाते, तो आप मोबिलिटी आए जाएंगे कैसे, किस तरह आप मुझे जवाब देंगे? Any one of you explain me your mobility skills if you can manage. भाई ये आपसे बात पूछ सकते हैं ना इंटरव्यू के अंदर कि आप किस तरह आएंगे आने, वो तो समझते हैं कि आपको तो शायद एक कुर्सी से दूसरी कुर्सी में उठा के रखना पड़ता है, तो कैसे आप उनको करेंगे सेटिस्फाई?
सकते क्या है सर, पूछा है।
आपसे भी पूछा है, पूछते हैं ना,
एग्जैक्टली सर।
तो फिर क्या जवाब आपका?
मेरा जवाब था कि सर आजकल तो हमारे लिए बहुत आसानी है, जो टेक्नोलॉजी है वो तो हमें बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती है। मैं जो है वो इन ड्राइवर यूज़ करूंगा। उन्होंने कहा वो तो आपको मतलब कि वो हमारा जो प्लाजा है उसके बाहर उतारेगा, आगे कैसे आएंगे? उसके बाद मैं भी स्पीचलेस हो।
सीढ़ियां कैसे चढ़े आप, सीढ़ियां चढ़ लेंगे, इस तरह का भी सवाल होता है। How would you climb the stairs?
exact.
तो वहां पे मुस्कुराहट थी मेरे पास। मैंने कहा मैं आया तो बैठा हूँ और कैसे आऊँ। बहरहाल ये वाकई कोई ट्रिकी सा जो बंदा एक्सपीरियंस है बोलो वो जवाब दे।
अच्छा, कोई और आंसर बताना चाहे इस हवाले से? देखें, आप उन्हें ये बताएं कि सर वो ma'am actually we are trained enough in mobility orientation. Mobility orientation एक स्किल है, एक एरिया है जिसमें हम लोग ट्रेंड हैं। With the help of our white cane we can go to various areas in the city. हम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन पे आते जाते रहते हैं, ठीक है। तो this is how we actually deal with such issues. उन्हें कहें कि मैं छः साल इस यूनिवर्सिटी में खुद आता रहा हूँ जब मैं पढ़ रहा था सर, लोकली भी आता रहा हूँ, वैन्स पे भी आता रहा हूँ, ऑटो रिक्शा भी मैं खुद लेता रहा हूँ। और अब तो जो है जितनी ये राइडिंग सर्विसेज आ गई हैं, राइड हेल वगैरह, ये ऊबर, करीम, इन ड्राइव, येंगो एक्सेट्रा, तो with the help of these services things have become even easier कि आपके डोर स्टेप पे आ जाती, एक बाइक से लेके ऑटो से लेके गाड़ी से लेके, you just name it, आपको व्हीकल पिक करेगी, आपके उसमें ड्रॉप कर देगी डिजायर्ड लोकेशन के ऊपर। उन्होंने कहा सर कोई मसला नहीं है, आगे किसी बिल्डिंग के अंदर नेविगेट करना है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, आपके दफ्तर के अंदर, जी मुझे अगर कहें कि इस प्लाजा के मुझे पांचवें फ्लोर पे आना है तो हम आ जाएंगे इजीली, कोई ऐसा मसला नहीं है। अभी तक इंटरव्यू दें तो आपने बड़ा एक अथॉरिटी के साथ जो है और confidence के साथ आपने उसको बात करना है। अब तक किसी को कोई चीज़ यहाँ पे समझ ना आई हो या कोई अपना इन चीज़ों से, इन सवालों से, इन कंसर्न से हट के अपना कोई एक्सपीरियंस शेयर करना चाहे या अपना कोई भी इनपुट देना चाहे कि ये चीज़ भी होती है या ये फैक्टर भी होता है। ऑब्वियसली ये बहुत सी चीज़ें हम ऑब्वियसली एक लिमिटेड टाइम के अंदर नहीं डिस्कस कर सकते, क्योंकि दो तीन ये
जी जी सलमान सर, मेरी आवाज़ आ रही?
जी जी सुनिए।
अच्छा, एक और छोटी सी चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगा, पर्सनल एक्सपीरियंस भी रहा। जैसे कि आपने बताया कि हमने अ, अगर इंटरव्यू के लिए जाना है तो हमने कौन कौन चीज़ सी चीज़ों का ख्याल रखना है, तो इसमें एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि ये पर्सनल एक्सपीरियंस भी हुआ था एक दफ़ा कि हम लोग इंटरव्यू देने गए थे और उन्होंने अ, जब दो तीन लोगों को अंदर बुलाया तो एक लड़के का मोबाइल बहुत ज़ोर से उस पर एक तो सॉन्ग लगा हुआ था और बहुत ऊंची ट्यून थी।
हम्म
तो एक तो या तो इसमें यह है कि आप अपना मोबाइल साइलेंट पर रखें या फिर उसको अम, उसकी टोन डाउन रखें। एक तो ये अच्छी एक टिप है। दूसरा, ट्राई करें कि आप स्ट्रेट देखें, बिल्कुल सर झुका के ना बैठें। अ, कोशिश ये करें कि सामने देखें, उनके फेस पे देखने की कोशिश करें।
हम्म
अच्छा, तीसरा मेरा आपसे ये एक क्वेश्चन है जैसे कि आपने टेक्नोलॉजी के हवाले से बात की, ये भी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। हम लोगों ने सोशल वेलफेयर के इंटरव्यूज दिए थे, तो वहाँ पर हमारा टाइपिंग का टेस्ट हुआ था <clears throat> लेकिन हमें वहाँ पे स्क्रीन रीडर अलाउ नहीं किया गया था।
हम्म हम्म
उनके पास टाइपिंग मास्टर था और उस पर ही उन्होंने हमारा टेस्ट लिया था। अब प्रॉब्लम ये थी कि ना तो हम उसको देख पा रहे थे, मतलब ना ही सुन पा रहे थे, और अपनी अपनी टाइपिंग मास्टर पे आपको अंदाजे से लिखना था।
हम्म अंदाजे से ही लिखना था।
और टाइपिंग मास्टर में ये होता है कि जब तक आप उसमें करेक्ट वर्ड नहीं लिखेंगे वो आगे नहीं जाएगा। तो इसमें ये प्रॉब्लम बड़ी फेस करनी पड़ी। तो उन्होंने हमें अलाउ नहीं किया था कि आप लोग स्क्रीन रीडर को इस्तेमाल करें, और वैसे भी इतना टाइम भी नहीं था उनके पास, इतने सारे कैंडिडेट्स थे उनको वहाँ पे इंटरव्यू देने के लिए। तो इस सूरत हाल में अगर आप स्किल भी रखते हैं लेकिन आपको अलाउ नहीं किया जाता, अस- मतलब, तो फिर उसमें क्या किया जा सकता है?
सॉरी, फिर से आप ये बात करें। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि जिस तरह स्क्रीन रीडर नहीं दिया और ये फैसिलिटेट नहीं किया,
जी। जी।
ऑब्वियसली वो फिर एक ट्रिकी सिचुएशन हो जाती है। लेकिन जो तो आपकी तरह कोई एक्सपीरियंस यूजर्स हों वो तो अपनी तरफ से अंदाजे से भी टाइप कर लेंगे, ठीक है। लेकिन आप उन्हें बताएं कि सर हम हमारे पास भी ये स्किल है, ठीक है, लेकिन we type with the help of screen reader, ठीक है। अगर आप उन्हें कहें कि जी हम नहीं यहाँ सारे ही ऐसे कर रहे हैं, तो आप उनका उनको काउंटर आर्ग्यूमेंट ये दे रहे हैं कि सर आप फिर मॉनिटर ऑफ करके इनसे लिखवाएं, ठीक है। लैपटॉप है तो उसकी स्क्रीन बंद करके बाकियों से जो देखने वाले अगर कोई लिखते हैं, क्या आप उनका स्क्रीन बंद करके मॉनिटर बंद करके टेस्ट ले सकते हैं? या उन, आप उन्हें ब्लाइंड फोल्ड पहना दें तो फिर आप उन्हें कहें कि वो टाइप करें, तो वो नहीं कर सकेंगे। हम तो फिर भी कर लेंगे टाइप, मतलब हाँ, अंदाजे के साथ हमें पता है हमने तो सिर्फ लिखना है। The thing is we are not listening the feedback कि हम सही लिख रहे हैं या समटाइम फोकस वर्ड एडिटर से निकल के कहीं और चला जाता है। तो आप उन्हें पोलाइटली हम्बली, जाहिर है समटाइम चीज़ों के ऊपर बंदा बड़ा अनॉयड होता है तो समटाइम हमारी टोन जो है वो थोड़ी सी हार्श हो सकती है, लेकिन ये चीज़ हमें जहन में रखनी है कि समटाइम अगर हमें इस तरह की थोड़ी सी अनफेयर ट्रीटमेंट भी मिले तो we have to stay patient. उनके साथ बदतमीजी नहीं करनी, लेकिन यह कि आप उन्हें पोलाइटली लॉजिकली समझाने की कोशिश करें। सर एक बंदा जो स्क्रीन को देख के ऑपरेट करता है वो कर वो ऑब्वियसली उसको अगर आप कहेंगे विदाउट स्क्रीन करें तो वो कैसे करेगा? मैं तो फिर भी टाइप कर रहा हूँ, लेकिन I should know also for my own satisfaction कि whatever is I am typing वो बिल्कुल ठीक लिखा जा रहा है, उससे मुझे सुन के अंदाज़ा होता है। फिर भी कुछ इन्वायरमेंट के अंदर जाहिर है जल्दी जल्दी उन्होंने सबको मिक्स किया होता है, कोई प्री इंटरव्यू अरेंजमेंट्स नहीं होते, जाहिर है कुछ इंटरव्यू ही ने अपने अरेंजमेंट्स करके जाना होता है, कुछ इंटरव्यूअर्स के पार्ट पे भी चीज़ें होती हैं, अकोमोडेट करना, फैसिलिटेट करना ड्यूरिंग द इंटरव्यू हर कैंडिडेट की सूटेबिलिटी के हिसाब से। लेकिन लोग जो हैं उन कंपेटिबिलिटीज़ को ख़ासतौर पे from accessibility point of view नई चीज़ें देखते, ठीक है। समटाइम ऐसे भी जॉब्स आई हैं जहाँ पे किसी बिल्डिंग के सातवें आठवें फ्लोर के ऊपर आपने फिजिकली हैंडीकैप लोगों के इंटरव्यूज रख ली हैं और वहाँ पे स्लोप्स भी नहीं है। इमेजिन करें कि व्हील चेयर्स को लिफ्ट करके सातवें फ्लोर पे जाना पड़े, तो ये इंटरव्यूअर के पार्ट के ऊपर मैं समझता हूँ एक बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है। लेकिन ऑब्वियसली अगर वो ये नहीं कर रहे तो उनको कोई नहीं पूछने वाला, लेकिन अगर आप अपने पार्ट की सारी चीज़ें वेल प्रिपेयर्ड करके नहीं जा रहे तो obviously only one person who will be on the losing side will be you, not the interviewer. ठीक है, आप उनको तो नहीं जॉब से निकाल देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप उनके खिलाफ कैंपेन कर सकते हैं। आजकल वैसे सोशल मीडिया की प्रेजेंस की वजह से खैर कुछ ना कुछ फिर वो अलर्ट भी हो जाते हैं जब इस तरह की चीज़ें हाईलाइट हों। जिस तरह पीपीएससी में अक्सर पहले रिटन एग्जाम्स होते थे तो समटाइम कंप्यूटर लैपटॉप्स नहीं देते थे, या लैपटॉप को ख़राब दे दिया किसी को, या जिस तरह मैंने बताया कि बिल्डिंग की इनएक्सेसिबिलिटी इस तरह होती थी कि जो डिसेबल एप्लीकेंट्स होते थे वो उनको काफ़ी मसला आता था। तो ये फिर चीज़ें हाईलाइट होती थी तो आहिस्ता आहिस्ता फिर सॉर्ट आउट होती हैं। एनीवेज, एक दो पॉइंट्स के बाद हम उसको कंक्लूड करके फिर क्वेश्चंस ले रहे होंगे। तो ये जिस तरह हमने बात की कि डिसेबिलिटी वाले पार्ट को आपने बड़ा इंटेलिजेंटली ओवरकम करना है, आपने उनको कन्विंसिंगली बताना है कि किस किस तरीके से आप क्या क्या कर सकते हैं, what are the current you know examples present in their surrounding, इस शहर के अंदर फलां फलां जगह पे इस तरह वो काम कर रहे हैं। दूसरा, हमारा जो confidence है, हमारी जो कम्युनिकेशन है, that matters the most. ठीक है, आप यकीन करें मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है और प्लस मेरी ऑब्जर्वेशंस में ऐसे लोग हैं, people who have got such high grades, ठीक है, उनकी ऑन पेपर पोजीशंस भी थी, जीपीए भी बड़े तगड़े थे, फलां diploma, certification and all that, ठीक है। If somebody you know goes through their profiles, their CVs, their resume, वो कहेंगे यार इस बंदे इस बंदी को ज़रूर बुलाओ, ठीक है, बड़ा ये इंप्रेसिव साउंड कर रही है ये सीवी। लेकिन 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 अगर आप इंटरव्यू के अंदर अपनी उस एबिलिटी को, क्वालिफिकेशन जो है सारी, जो आपके क्रेडेंशियल्स हैं, जितनी भी आपकी पलंदा लगा हुआ है सर्टिफिकेट्स का, उसको through your communication, through your confidence अगर मैचअप नहीं कर पा रहे तो those degrees, those certificates will not be more than the piece of paper, trust me. ठीक है। On the other side, on the other hand, अगर आपका फॉर एग्जांपल फोर में से 3.8 नहीं 3.2 जीपीए है, 3 जीपीए है, लेकिन आपकी Body Language भी क्या बात है, आप बीइंग visuallyimpaired भी उनके साथ इतना कॉन्फिडेंटली इंटरेक्ट कर रहे हो, रिलैक्स होके जवाब दे रहे हो, having smile on your face. और ख़ास तौर पे देखो कुछ चीज़ों के ऊपर तो हमारा बस नहीं है, जिस तरह अभी सलीम ने बात की कि आप स्ट्रेट उनकी तरफ देख के बात करें। visuallyimpaired खास तौर पे जो बाय बर्थ ब्लाइंड होते हैं वो क्या कहते हैं, सर झुका लेते हैं और एक ही डायरेक्शन में देखते रहते हैं। Yes we can not look into the eyes straightly, लेकिन भाई अगर आंखों में आंखें डाल के नहीं देख सकते, जहां से आवाज आ रही है उस डायरेक्शन में तो हम अपना फेस कर सकते हैं ना। अब आमतौर पे एक जब पैनल होता है, सामने जो पैनल को चेयर कर रहा होता है, लीड कर रहे होते हैं, वो साहब या साहिबा होती हैं, राइट पे या लेफ्ट पे भी एक एक दो दो लोग होते हैं। अगर मेरी लेफ्ट साइड से मुझे एकदम से क्वेश्चन आया है, उससे पहले मैं राइट साइड वाले इंटरव्यूअर को जवाब दे रहा हूँ, तो I instantly turn my face toward the left जहां से मुझे आवाज आई है। तो इस तरह के जेस्चर से एक तो हमारा बीइंग अलर्ट, उनको ये भी इंप्रेशन जाएगा, और दूसरा उन्हें ये भी होगा कि यार ठीक है, ये एटलीस्ट इनको पता चलता है कि हम कहाँ से बोल रहे हैं। कुछ लोग तो इस चीज़ को लेके बड़ा ज़्यादा वो इम्प्रेस भी होते हैं कि यार इनको तो बड़ा, इनकी हेयरिंग बड़ी शार्प है, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन से आपको आवाज़ आ रही है उस तरफ फेस ज़रूर करें। That also shows your positive, जो हमारे एक Body Language होती है। तो I was talking about greatly ये जो confidence और कम्युनिकेशन की है कि समटाइम्स अगर आपने फर्स्ट डिवीजन्स ली हुई हैं थ्रू आउट, लेकिन अगर आप इंटरव्यू में वो आपसे सवाल करते हैं, okay mister Salman, how would you able to conduct this और परफॉर्म दिस पर्टिकुलर टास्क, मैं कहता हूं सर अगर से मैं कर सकता हूं हंड्रेड परसेंट मैं उसको एफिशिएंटली कर सकता हूं, लेकिन अगर मैं उसे वर्बली और कन्विंसिंगली उस सवाल को एड्रेस नहीं कर पा रहा ना, और मेरी टोन में confidence नहीं है, मेरी टोन के अंदर सेल्फ एश्योरेंस नहीं है, मेरी कम्युनिकेशन के अंदर वाइब्रेंस नहीं है, ठीक है, तो मैं अगर ऐसे जवाब देना शुरू कर दूं, अ, सर मैं, अ, मैं कर लेता हूँ, मैंने जो है पहले भी किया है, एक साल हो गया है मुझे ये करते हुए, तो अगर आप मुझे मौका देंगे तो मैं कर लूँगा बस, और मेरे चेहरे के ऊपर नर्वसनेस झलक रही है और मैं बड़ा कंफ्यूज सा हो रहा हूँ, मेरी आवाज़ बड़ी लो सी है, तो क्या होगा? एक दो और इस तरह के सवाल आएंगे, फिर मेरी Body Language, मेरी टोन, मेरा लैक ऑफ confidence, मैं सही तरह से बता नहीं पा रहा, तो ऑब्वियसली फिर मैं किस तरह एक्सपेक्ट करूं कि यार I am going to clear this interview. उसके बरक्स अगर मुझे सौ फीसद वो चीज़ नहीं भी आती ना, सत्तर फीसद आती है, अस्सी फीसद आती है, लेट्स सपोज फिफ्टी परसेंट आती है इवन, लेकिन मैंने उन्हें चक्कर ये दे दिया कि sir definitely you can try me, you can take my demo, I have been doing it so consistently, this is not a big deal sir, this is a screen reader called Kurzweil, I will get the you know scanning done, और आप मुझे मेरे सामने पेपर्स रख दें, मैं विदाउट एनी साइटेड असिस्टेंस भी कर सकता हूँ, you can take my demo.
ਭਾਵੇਂ ਬੰਦਾ ਦਿਲੇ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਯਾਰ ਡੈਮੋ ਲੈ ਹੀ ਨਾ ਲੈ, लेकिन such should be your confidence, your self assurance, your self belief. वो कहे अच्छा अच्छा ठीक है, वो डेमो लेने का तो अभी टाइम नहीं है, अच्छा ये बताएं ये चीज़ आप कर लेंगे फिर अगेन। तो वो हमारा जो कॉन्फिडेंटली साउंड करना है ना, और भाई बीस नंबर उसी के मिल जाते हैं कि यार ये बड़े ही जिस धड़ल्ले के साथ इतना confidence झलक रहा है और इसकी कम्युनिकेशन भी कितनी अच्छी है, तो ऑब्वियसली वो कहेंगे ठीक है ठीक है, आपका ओके हो जाएगा, सही है। और समटाइम आपको चीज़ जितनी भी आती हो, आपकी जितनी मर्जी credential, as I spoke earlier कि ऑन पेपर आप जितना भी इंप्रेसिव साउंड कर रहे हो, लेकिन वहां जाके आप कम्युनिकेशनली confidence वाइज ठुस हो गए हैं, तो that will actually leave a very negative impact. और वो कहेंगे कि यार नहीं यार मज़ा नहीं आ रहा, ठीक है। तो इसलिए ये कम्युनिकेशन confidence वाला जो पार्ट है इसको आप ज़रूर करें। उसके लिए चाहे आपको प्रैक्टिस करनी पड़े, ठीक है, कुछ चीज़ें नेचुरल होती हैं, अगर कोई बोलता ही हल्की हल्की आवाज़ में है कि उसके नेक्स्ट बैठा हुआ बंदा भी उसको कहता है भाई ऊंची बैठ बोलो, तो वो ओवरनाइट तो सारा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन give yourself time to prepare yourself for all these things, क्योंकि ये सिर्फ दस पंद्रह बीस मिनट की गेम है, फिर पता नहीं अगले इंटरव्यू का चांस आपको कब मिले कब ना मिले। तो that's why these things are extremely extremely crucial and important and highly significant, which can never be ignored. तो इसके अलावा भी इसमें काफ़ी एडिड फैक्टर्स होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं। इंशाअल्लाह ताला आ, कभी दोबारा इसमें मौका मिला तो बात करेंगे। Now I am opening the floor for any questions, जो आपके माइंड में डाउट्स हों, क्वेरीज हों, कंसर्न्स हों, अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस को लेके, फ्यूचर इंडेवर्स को लेके, तो आप वो कर सकते हैं और अपना इनपुट भी दे सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम सलाम।
सर मुझे ये पूछना है कि अ, मोहम्मद इब्राहिम मेरा नाम है सर।
आपका नाम? जी इब्राहिम।
कि ये किस अ, ऐसी सिचुएशन को कैसे टैकल किया जाए या इस तरह की कि अ, हमसे इंटरव्यूअर्स जो है वो हमारी बात में से बात ना निकाल सके, अपनी बात को हम फिनिश कैसे करें, ये कोई टिप एंड ट्रिक कोई इस तरह की हो, या ये कि हमें इस इस तरह की अगर कम्युनिकेशन मैं चाहता हूँ तो मुझे क्या करना चाहिए?
यानी आप कह रहे हैं कि आपको बात तसल्ली से कंप्लीट करने दें, बीच में अगला क्वेश्चन ना करें।
नहीं सर, मैं ये कह रहा हूँ कि मेरी बात से वो बात निकाल ना पाए ज्यादा से ज्यादा, बहुत कम।
अच्छा, देखें, समटाइम्स आपको बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है। फॉर एग्जांपल वो कहते हैं नेवर लाए। अभी मैंने कुछ एक ट्रिक की बात की कि जी अगर आपको उस स्किल के अंदर आपकी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं भी है, बट साउंड कॉन्फिडेंट इनफ कि उन्हें लगेगा यार बस ठीक है, इस, इस बंदे का पूरा पूरा स्किल है इसमें। लेकिन एट द सेम टाइम ये जो आप बात कर रहे हो और ये जो फियर होता है वो ऐसी जगहों पे होता है कि आप कोई ऐसा पॉइंट बता रहे हो उनको कि जहां पे आप नहीं चाह रहे कि वो इसको मजीद डिग इन करें, इसको मजीद एक्सप्लोर करें, या उस चीज़ पे उस लाइन पे वो मजीद you know to करते हुए आपको आगे ले जाएं और फिर वहां पे आप स्टक हो जाते हो। अगर आपने कोई चीज़ इतनी वो सही नहीं बताई तो आपका फिर आगे फर्दर उस पर एक्सपोज होने का खतरा होता है। तो इसलिए you have to sound really specific, क्योंकि ये आप इंटरव्यू को रोक नहीं सकते। अगर मैं लिटरेचर का स्टूडेंट रहा, मैंने इंग्लिश लेक्चरर के तौर पे जो है वो अप्लाई किया, just giving you an example, तो फिक्शन की बात हो रही है, अब it's such a massive domain, तो उसमें मैं मेरी एक्सपर्टीज जो है वो नॉवल पे है, विक्टोरियन नॉवल पे है या पोइट्री पे है। अब मैं कह दूं कि सर वो ऐसे ही अपने अपनी तरफ से तो मैं अपने प्लस प्लसेस बता रहा हूँ, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं ना होना चाहिए इंसान के अंदर। तो मैं ये कह दूँ एलिजाबेथन एज के जो प्लेस थे वो प्री शेक्सपियरियन एज वो बड़े इंपॉर्टेंट थे, उनका बड़ा रोल है, हालांकि मुझे उसका कख नहीं पता।
जी सर।
तो वो मुझे कहेंगे अच्छा एलिजाबेथन एज में जो प्लेस थे उनके क्या करेक्टरिस्टिक्स थे, मैं कहूँगा सर वो फिर उधर मैं क्या बताऊंगा, ठीक है। या आप ये बात करते हैं टेक्नोलॉजिकली स्पीकिंग अगेन कि आपकी आपको वो कहते हैं अच्छा आप पावर पॉइंट पे एक्सेल पे काम कर लेते हैं, आप उसके बताते हैं and you are confident enough कि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हुआ तो मैं बता दूंगा। आप कहते हैं बिल्कुल sir, even I am really efficient in PowerPoint, वो भी बड़ा यूज़ हो सकता है। तो अगर आपको पावर पॉइंट का पता नहीं है इतना एक्सटेंसिवली तो फिर तो वो पूछ सकते अच्छा अच्छा how would you go to the next slide, क्या यूज किस तरह जाएंगे, how would you insert a certain object in your slide, आपने कुछ ग्राफिक लगाना है बैकग्राउंड में कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो आपको तो पता नहीं है ना, तो इसलिए आपको थोड़ा सा ये केयरफुल रहना पड़ता है कि आप उस डोमेन्स की तरफ उनको टच ही ना करें कि जहां से फिर आगे रेलिवेंट प्रोसीड करती है डिस्कशन तो वहां पे आप स्टक हो जाएं। Be very sure and be specific. जो चीजों में आपकी महारत है वो आप बताएं, ठीक है। बाकी जो मैंने बात की अब आप कह सकते हैं कि ये तो फिर आप कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, आपने तो कहा confidence is something else, your communication is something else, but your statements do matter a lot. Over statements नहीं देनी आपने, you don't have to overstate things. कि मैं कहूँ ऑब्वियसली उनको भी पता है and they don't expect you to have the expertise in each and everything. हर बंदे के जाहिर है दो चार स्ट्रॉन्ग एरियाज होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो दस एरियाज में की बात हो रही है तो मैं उस दस ही दस में तगड़ा हूँ। तो इसलिए आपने स्मार्टली जरूर प्ले करना, लेकिन over smartness sometimes kills the purpose. Ji next.
जी सर। जी सर, मुझे समझ आ गई। एक बात सर आखिरी, इसमें सर ये जो इंट्रोडक्शन होता है, क्या इस तरह की सिचुएशन से बचने के लिए इंट्रोडक्शन भी रोल प्ले करता है क्या आपका?
श्योर श्योर। आपका अपना जो इंट्रोडक्शन है जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं, देखिए,
जी सर, फर्ज करें मैं ये मैं मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जो मेरा वीक एरिया है या कोई सपोज इट इज टीचिंग का कोई इंटरव्यू है, तो उसमें इंट्रोडक्शन में अ, बाज़ औक़ात क्या ऐसा होता है कि हम अपने इंट्रोडक्शन में ही वो चीज़ छोड़ देते हैं जिससे वो पिक कर लेते हैं और उसको फिर वो हिट करते हैं, ऐसा होता है या करते हैं?
हम्म, नहीं, वो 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 आप वही बात है ना, देखें इंट्रोडक्शन तो एक ओपनिंग एलिमेंट होता है आपके इंटरव्यू का, ठीक है। जब वो आपको कहते हैं इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, या आप अपना जो भी ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देते हैं, आपने अपना इंट्रोडक्शन में भी वही चीज़ अप्लाई करनी है जो अभी अभी मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, I won't repeat them, कि आपने उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं ऐड करनी कि जिस पे अगेन आपसे अगर क्वेश्चन हो गया तो आप एलेबोरेट ना कर पाओ।
जी।
समझ आ रही है? मतलब आप अपना इंट्रोडक्शन दो, थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दो, तो बस आपने कोई इतनी ज़्यादा लंबी चौड़ी डिटेल में नहीं जाना।
जी sir.
और ख़ास तौर पे अपने इंट्रोडक्शन के अंदर कोई ऐसी अपने से जुड़ी हुई एबिलिटी एक्सप्रेस नहीं करनी, या कोई ऐसा प्लस पॉइंट अपनी तरफ से आप समझ रहे हो लेकिन आपको पता हो कि यार वो मेरा थोड़ा सा रिलेटिवली वीक वीकर एरिया है, तो आप उसको इंट्रोडक्शन के अंदर रखें ही ना। क्योंकि इंट्रोडक्शन में आप जिस तरह सम टाइम वो आपको ओपन चॉइस देते हैं, अच्छा जी लिटरेचर के जिस तरह मैंने बात की, मुझे उन्होंने पूछा अच्छा जी what is the genre you are comfortable with, किस किस नॉवल के साथ किसके साथ आप हैं, तो उसमें कहा sir I like the Victorian age novels. तो फिर वो मेरे से एक्सपेक्टेडली, मर्जी उन्हीं की है, ज़रूरी नहीं है कि फिर उसी डोमेन से रिलेटेड क्वेश्चंस करें, but there are greater chances कि फिर वो उसी लाइंस को टो करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए while giving your introduction you need to be really careful कि आप उसमें ऐसी कोई चीज़ ना करें, you don't have to brag things, ठीक है, जिसको वो लेके क्वेश्चन करें तो आप फंस जाएं।
Very much sir, thank you sir.
जी वेलकम इब्राहिम।
अस्सलाम वालेकुम sir.
जी वालेकुम सलाम।
Sir Zeeshan Ali here. Um, first of all, thanks a lot for such kind of tips and tricks for the interview.
जी थैंक यू ज़ीशान।
Uh, sir इसमें खासकर हमारे लिए तो प्राइवेट सेक्टर ही सूट करता है जॉब के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट अब साइटेड रो रहे हैं तो हमारा और भी कुछ और ही सिलसिला है।
हम्म
खैर, First experience share करना चाहूँगा कि last time I think three और फोर इंटरव्यूज मैं दे चुका हूँ। अनफॉर्चुनेटली एक पास हुआ और वो भी शुरू किया और फिर जॉब ही छोड़ दी। तो तीन का एक्सपीरियंस ये रहा कि दो का तो ऐसे मुझे मतलब मैंने फील ही नहीं करवाया कि I am visuallyimpaired, क्योंकि मैं जो भी हेल्पर लेकर जाता था उसे मैं I leave him with the door as well.
हम्म
लेकिन अ, जब अ, ये चीज़ मुझे कंफ्यूजिंग लगी जब उन्होंने कहा कि लास्ट पे उन्होंने कहा कि have you question for us, तो मैं उस वक्त ज़रा कंफ्यूज हो गया कि मतलब क्वेश्चन इन्होंने करने जवाब मैंने, लेकिन उन्होंने अब जब क्वेश्चन ये बात उन्होंने की जब ये मतलब इंटरव्यू मेरा कंडक्ट हो गया था, this was वेरी कंफ्यूज।
हम्म। हाँ हाँ, एंड पे जाके ना।
जी, तो इसको ज़रा एड्रेस कर दें, आगे मैं पूछता हूँ।
अच्छा, ओके। <coughs> पहले तो मैं आपकी इस थोड़ी सी व्यू पॉइंट के साथ एग्री नहीं करता। मैं आपको ज़रूर इनकरेज करूंगा टू स्टे ऑप्टिमिस्टिक। यस, जो मार्केट में हालात होते हैं, और वैसे भी हर बंदा अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस की बेसिस के ऊपर जो है वो परसेप्शन बिल्डअप कर देता है, लेकिन आपका ये कहना कि हमारे लिए प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा सूटेबल है, गवर्नमेंट वाला दरवाजे ज़्यादा बंद हैं, या देखो एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर। मैं पर्सनली समझता हूँ कि गवर्नमेंट की जो डोमेन है वो ज़्यादा वेलकमिंग है, वो ज़्यादा आपके लिए उसमें अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है, क्योंकि प्राइवेट वाले को ज़्यादा मसला होता है वो काम को लेके।
Sorry for the interruption sir, sorry for the interruption.
ji
ये नहीं मैंने कहा कि मतलब एक्सेप्ट नहीं किया जाता, ऑल्दो अपॉर्चुनिटीज बहुत कम है, मैंने इस पर्सपेक्टिव से बात की थी।
हाँ हाँ, ओके ओके, यहाँ वो आप कह सकते हैं कि जी अगर दस जॉब्स आई हैं तो तीन सरकारी होंगी, सात वो होंगी, तो अदरवाइज जो है वो गवर्नमेंट के अंदर ऑब्वियसली क्योंकि कोटा को भी कहीं ना कहीं टूटा फूटा से इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, तो रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि जी गवर्नमेंट जॉब है या प्राइवेट जॉब है, हमें फुली प्रिपेयर होना चाहिए। I am just adding my point, क्योंकि मैं समझता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर के लिए हमें और भी ज़्यादा कई गुना ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है और ख़ुद को मनवाने के लिए जतन करने पड़ते हैं। So we have to you know act upon all these things more effectively. Anyways, जो आपने बात की कि उन्होंने आपको एंड में ये कहा, देखें ऑब्वियसली इंटरव्यूअर का काम तो है वो आपसे क्वेश्चन करना ये वो, लेकिन अगर आपने उनको ये जेस्चर दिया है तो जस्ट हैव यू नो आप ये समझें कि this is a kind of welcoming response from their side. पहली बात कि हर इंटरव्यू नहीं कहता, और उन्होंने कहा क्यों है, ऑब्वियसली उनके क्वेश्चन का कहना से मुराद ये नहीं है कि जिस पैराए के ऊपर उन्होंने आपसे क्वेश्चन किए हैं जजमेंटल हो के, ठीक है, कि वो आपको बेसिकली जज करें, आपको टेस्ट करें, आपके क्रेडेंशियल्स को थोड़ा सा देखें, आपकी एबिलिटीज़ को, आपकी कैपेबिलिटीज़ को, आपके टैलेंट को, आपके स्किल्स को जो ऑन पेपर हैं उसको अपने क्वेश्चंस करके भी उसको थोड़ा सा अंदाज़ा लगाने की कोशिश करें।
लेकिन जो उन्होंने कहा है दैट बेसिकली मीन्स जो जनरली जो होता है कि समटाइम्स हमें हमारे माइंड में कुछ उस जॉब रिलेटेड चीज़ें होती हैं। अच्छा जी, any question for us, for example कि ये जी इसका रिजल्ट कब तक आएगा, सर इसमें क्या आपको पहले और भी आपकी कंपनी में visuallyimpaired कर सके हैं, अम, सर आपका कोई पहले और भी तजर्बा है to interview visuallyimpaired candidate, इस तरह का कोई क्वेश्चन करना है। बाकी आपने ऑब्वियसली उन,
सैलरी पैकेज क्या हो सकता है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये सैलरी वाला, बल्कि ये क्वेश्चन तो वो आपसे डायरेक्ट भी कर देते हैं कि what package would you expect from us, ठीक है, सैलरी पैकेज कितना आप हमसे एक्सपेक्ट करते हैं, या आप क्या हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें आपको किस किस चीज़ में फैसिलिटेट करना पड़ेगा, ठीक है, ये भी उनका क्वेश्चन होता है।
डेढ़ लाख रुपए।
<laughs> तो वो जो है आपको वो जनरली सा उन्होंने पूछा है, उसमें आप बता, अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो, जाहिर है ऑल ऑफ द सडन आप जब एक्सपेक्ट नहीं कर रहे तो थोड़ा सा कंफ्यूज आप हो सकते हैं, लेकिन उसका मतलब यही होता है कि जी उनकी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, उनके ऑफिस से रिलेटेड, या फ्यूचर जो इंटरव्यूज का आउटकम है उससे रिलेटेड, सैलरी से रिलेटेड या पास्ट एक्सपीरियंस से रिलेटेड अगर आपने उनसे कोई जनरली कुछ चीज़ इंक्वायर करनी है तो।
जैसे क्वेश्चन करके उन्होंने आपसे पूछा है, आप क्वेश्चन करके उनके बारे में या उनकी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ जानना चाह रहे हैं तो बता दें।
हम्म।
यस एग्जैक्टली सर, मैं समझ गया हूँ इस बात को। लेकिन जनरली इंसान उस वक्त ज़्यादा कंफ्यूज होता है कि क्योंकि उस वक्त कोई क्वेश्चन आ नहीं रहा होता, लाइक रिजल्ट का, तो ये तो उस वक्त मुझे भी आया था कि मतलब ये कब तक आप बुलाएंगे या फिर इसकी क्या होगा प्रोसीजर नेक्स्ट, और मेन चीज़ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता।
जी। हम्म। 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 नहीं वो तो बात ठीक है, लेकिन बहरहाल इसको इतना वो जी।
तो उसके बाद उन्होंने ये भी ये भी चीज़ एक्सप्रेस की कि कितने आप मतलब खुद को मार्क दोगे, तो ये भी ज़रा थोड़ा कंफ्यूजिंग थी।
अच्छा, यानी उन्होंने आप पे छोड़ा कि आप कितने आपको मार्क्स दोगे, क्या समझते हैं?
Yes exactly.
मतलब वो भी that is also one trick of checking your confidence, I must say, ठीक है। ये एक तरीका होता है कि वो देख रहे हैं कि आप खुद आपकी Body Language कितनी स्ट्रांग, अगर आप उस पर कोई उसमें अगर ऐसी सिचुएशन आए ना तो आपको बड़ा कॉन्फिडेंटली उस पर रिएक्ट करना है। कैसे, मिसाल के तौर पे अगर आप कहते हैं कि जी उन्होंने अनएक्सपेक्टेड है बड़ा उनका पूछना, अच्छा भाई आप क्या समझते हैं आपका इंटरव्यू कैसा हुआ, कितने मार्क देते हो खुद को, तो आप उस पर बड़ा कॉन्फिडेंट साउंड करें, sir I think I have done fair enough, I think I have done wonderfully good, I think I am sir, I am really positive about it, आप sir I am so hopeful, I think. अगर वो मार्किंग की बात करें sir, obviously it's your prerogative to decide, but I will give myself ten out of ten. तो ये क्या है, ये आपकी Body Language, ये आपकी confidence शो कर रहा है। एक नंबर क्या पता आपको आपके इस confidence का ही मिल जाए, चाहे आपके छह नंबर बन रहे हैं, दस में से सात बन रहे हैं, लेकिन आप कहें sir obviously I don't see any shortcomings, या मेरे ख्याल से तो I have done reasonably good, तो बाकी you know I leave it to Allah और आप लोगों के हाथ में है। बाकी इस तरह की आप एक पॉजिटिव और कॉन्फिडेंट स्टेटमेंट दे के अपनी बात को कंक्लूड कर सकते हो, तो वो अच्छा ही एक इंप्रेशन इंशाल्लाह छोड़ेगा। <coughs> जी, एनीवन एल्स?
Uh, Assalamu alaikum everyone. Uh, myself, uh, Shahzeb Ali, and uh, thank you very much, sir, for such a wonderful session.
Thank you Shahzeb.
Uh, मेरा क्वेश्चन था बेसिकली मैंने अब तक यस एक ही इंटरव्यू दिया है एंड ऑल्दो मेरा इंटरव्यू बहुत ही अच्छा रहा बट लास्टली मुझसे क्वेश्चन किया गया था इनफैक्ट मैं मैंने जो है वो आंसर कर दिया था बट uh, कैसे किया था वो मैं नहीं बता सकता बिकॉज लास्टली उन्होंने मुझसे पूछा कॉल सेंटर का इंटरव्यू था मेरा कि समटाइम्स ऐसा होता है कि सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है और आपके सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है, तो ऐसी सूरत में आप क्या करेंगे?
Sure. हम्म हम्म हम्म।
सो, मैं स्टक हो गया कम्प्लीटली कि सर वो मैं लाइक ऑल दो कि मेरा इंटरव्यू बहुत ही अच्छा हुआ लेकिन लास्टली जब उन्होंने मुझसे ये सवाल किया देन मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि अ, कैसे हैंडल करूं मैं इस सिचुएशन को। सो, इसके हवाले से करनी मुझे बताइएगा कि लाइक अगर इन फ्यूचर कोई इस तरह का सवाल करता है तो उसका बेस्ट वे क्या है उसको जवाब देने का, क्योंकि जाहिर सी बात है अ, हमारे पास एक ही ऑप्शन होता है, या तो हम अ, जो है वो लाइक अगले से कोई इस तरह का मिसबिहेव करें या समथिंग लाइक दैट। तो करने की थोड़ा सा इस हवाले से गाइड कीजिएगा।
नहीं, ऑब्वियसली एट टाइम्स हो सकता है कि वो डिलिबरेटली ऐसा कुछ करें in order to maybe see और ऑब्जर्व योर
Thank you.
सर माजरत के साथ ये सवाल तो पूछ लें, ऐसा कौन सा सवाल है जो बीइंग अ इंटरव्यूअर हमें गुस्सा आ जाए और हमारा सब्र का पैमाना लबरेज हो जाए, क्योंकि हम जॉब लेने गए हुए हैं।
your behaviour. देखो ना, कुछ भी हो सकता है, ब्लाइंडनेस रिलेटेड भी हो सकता है, इट कैन बी एनीथिंग जो हमें टाइमली लगे कि ऑफेंड कर रहा है। जिस तरह अगर कोई स्टेट कह सकते हैं, स्ट्रेट अवे कोई स्टेटमेंट दे देता है कि आप ये कर ही नहीं सकते।
वैसे sorry sir, sorry
जी बताएं।
sir, sorry for interruptions के मतलब इस तरह से ना ए, मेरे साथ भी हुआ था कि वो इंटरनल कम्युनिकेशन स्किल पे भी जाते हैं कि मतलब आप, अब मैंने उनसे नाम तक नहीं पूछा था कि मतलब उन्होंने कहा कि मतलब आप नाम नहीं पूछा तो हम आपको रिजेक्ट कर रहे हैं। ये इंटरनल कम्युनिकेशन स्किल को उन्होंने नाम दिया था। आई डोंट नो डीपली ये क्या है
नहीं नहीं, किसका ना किसका नाम नहीं पूछा? उनका नाम
उनका, मतलब उन्होंने कहा कि जी, ऑल्दो मैं नहीं जानता था।
नहीं। This this is really strange. This is really strange. मतलब ये तो नहीं होता कि आप जाके पूछें किसी से what is your name sir, ठीक है। और ये
नहीं, उन्होंने एक पर्सपेक्टिव बना दिया था मतलब इस तरह से।
अच्छा, नहीं वो फिर आपको पता है कि इस तरह के रेयर और अनयूजुअल केसेस कहीं ना कहीं होते हैं, लेकिन जनरल कोई ऐसी प्रैक्टिस नहीं रही। जहां तक शाहजेब ने बात की।
सर ये
जी जी।
अ, जी सर, मोहम्मद इब्राहिम हूँ। मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि ये सर जॉब की नेचर से रिलेटेड इस तरह की चीज़ें आती हैं और ये कॉल सेंटर की जो जॉब्स हैं उसमें इस तरह से पूछना होता है और सम टाइम नाम इसलिए पूछना पड़ जाता है, जैसे अब हम कंपनी से कोई इंफॉर्मेशन लेते हैं कोई, तो अ, आगे इंफॉर्मेशन हमें अ, लेनी होती है, लेकिन अगला बंदा हमसे पहले जब तक, जैसे फर्ज करें मैंने कोई कॉल का रिकॉर्ड जानना है और जब तक वो मेरा रिकॉर्ड चेक करके मैच नहीं करेगा कि आया मैं ही हूँ, तो वो मुझे दे नहीं सकता, इसलिए उसको नाम भी पूछना पड़ेगा, मेरा आईडी कार्ड नंबर भी पूछना पड़ेगा।
ऐसे ही है। हाँ हाँ।
तो ये जॉब्स के रिलेटेड ये टेम्परामेंट और ये चीजें इस तरह की बाज़ औक़ात हो जाती हैं मेरे ख्याल में।
नहीं, आपको उन्होंने हो सकता है फिर कोई डेमो करवाया हो, उसमें कॉल लेनी हो, उसमें तो आपको नाम और इन्फॉर्मेशन पूछनी पड़ती है ना। मुझे अब आपकी थोड़ी सी इसमें कंफ्यूजन है। आप ये कह रहे हो जो साहब आपका इंटरव्यू कर रहे थे आपको रखने के लिए, उन्होंने कहा कि आपने मेरा नाम नहीं पूछा, या उन्होंने आपको सिचुएशन दी कि आप एक मॉक कॉल करें जिस तरह?
No sir, no sir, without any situation means just informal way.
हाँ, अच्छा अच्छा, नहीं ऑब्वियसली इतना इनफॉर्मली तो हम बिहेव नहीं करते। In general circumstances obviously we are not suppose to ask the name कि मैं मेरे लेफ्ट साइड पे जो पैनल में बैठी है मैं कहूँ madam if you don't don't mind आपका नाम क्या है, तो वो कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है।
अच्छा अ, सर एक चीज और सर, बाज़ औक़ात अगर हमें किसी इंटरव्यू में इस तरह का अलाउ किया जाए तो उसमें अ, कहीं ऐसा तो नहीं होता कि हमारे मैनरिज्म ही चेक किए जा रहे हो कि ये बंदा फॉर्मली किस हद तक इनफॉर्मल चला जाता है?
ठीक है।
पॉसिबल है ये सर?
मैं वो जी जी, पॉसिबिलिटी हो सकती है।
Sorry to interrupt but sir,
जी शाहजेब।
don't mind, मेरे एक क्वेश्चन का अगर आप आंसर कर दे तो I am so glad because बात कहीं आगे निकल गई है।
जी जी, वो उनके बीच में एडिशन आ गया था उनकी तरफ से। एनीवेज मैं यही कह रहा हूँ, जिस तरह <laughs> आपका क्वेश्चन देते देते तीन चार बातें और आगे आ गई हैं। आपका पॉइंट बेसिकली यही था कि they asked you something, you got annoyed, और उसमें आपको समझ नहीं आ रही थी आप गुस्सा किस तरह कंट्रोल करें। ऑब्वियसली हमें मिसबिहेव तो नहीं करना किसी भी सूरत, even if we come across a question which is so unpleasant, जो हम समझते हैं कि वो शायद एथिकली भी में भी ठीक नहीं है, जो हम समझते हैं कि वो एक जेंटलर क्वेश्चन नहीं है, it can be related to our disability in particular और एनीथिंग एल्स इन जनरल, कि जहां पे हमें गुस्सा आ सकता है।
सर मैं कुछ ऐड करूँ?
जी जी बताएं,
<clears throat> सर ये कॉल सेंटर का इंटरव्यू था ना, तो मेरे ख्याल में वो, सर सॉरी इट्स मी फजीलत।
आपका नाम? जी जी।
और अ, मैं ये कह रही थी कि वो शायद ये कह रहे थे कॉल सेंटर के इंटरव्यू में कि अगर आपको गुस्सा आ जाए तो ये भी पूछ सकते हैं ना कि फिर आप कस्टमर को डील कैसे करेंगे, मतलब गुस्से में आप।
नहीं नहीं, वो तो इब्राहिम ने कहा है ना, वो तो बिल्कुल जब मॉक सेशंस होते हैं तो उसमें देखा जाता है कि आपके साथ कॉलर जो है वो कस्टमर जो है किसी भी तरह की लैंग्वेज रखे, किसी भी तरह का क्वेश्चन करे, बीइंग एन एजेंट, ठीक है, being a relation officer, you don't have to get annoyed, you don't even have to sound angry, ठीक है, आप उसको शट अप भी नहीं कह सकते, आप उसको जी सर जी sir, even the person is abusing you, ठीक है, ये तो it's a part of training, ठीक है, this is how their system works.
हम्म।
जो शाहजेब ने बात की उन्होंने जनरली बात की है कि कोई ऐसा क्वेश्चन हुआ जिस पे गुस्सा आ गया तो इनके लिए थोड़ी ट्रिकी सिचुएशन थी, तो उसमें तो ऑब्वियसली पेशेंस।
No sir,
हाँ जी।
let me let me clear one thing कि समटाइम्स ऐसा होता है कि कुछ कस्टमर्स ऐसे होते हैं कि जो मिसबिहेव करता है और इस तरह से बात कर रहे होते हैं तो आपको गुस्सा आ जाता है बहुत ज्यादा।
हम्म हम्म। ओके ओके, यानी आपने इंटरव्यू की बात नहीं की।
तो इस सूरत में उन्होंने मुझसे कहा कि
अच्छा, तो उन्होंने आपके सामने कोई इस तरह का क्वेश्चन दोहराया होगा।
इंटरव्यू देने में गया। यस, नो नो, मुझे अ, उन्होंने कहा कि अगर ऐसी सिचुएशन आ जाती है ड्यूरिंग अ कॉल कि कस्टमर आपसे जो है वो मिसबिहेव करता है, राइट, या फिर जो है अ, आप सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आप बहुत ही ज़्यादा लाइक गुस्सा हो जाते हैं कस्टमर के बिहेवियर की वजह से, तो उस सूरत में आपके सब्र का अ, पैमाना लबरेज हो जाता है, तो उस सूरत में आप कैसे हैंडल करेंगे, अपने गुस्से को कैसे कंट्रोल करेंगे और other stuff।
हम्म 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 Okay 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 okay, ठीक है ठीक है। ऑब्वियसली वो तो फिर नेचर ऑफ जॉब ही वो इस तरह की है कि वहां पे you may come across such an unusual experience हो सकता है आपका। तो ऑब्वियसली अगर तो आप उस जॉब को करने के लिए डिटरमिन्ड हो और आपको ये चीज़ें पहले भी पता होंगी, यहाँ पे शयान भाई बैठे हैं आई थिंक, वो भी इस तरह की ट्रेनिंग हमारे नई सुबह से दे रहे होते हैं, तो it's part of the process. तो वहाँ पे आप यही कहेंगे कि सर हम I will you know try my best कि मैं उस चीज़ को जैसे भी हो नज़रअंदाज करूं और मैं उसे ये कह के कॉल डिस्कनेक्ट करूं कि जी आपका कॉल करने का बहुत शुक्रिया। Obviously you can not respond back in the same tone ना, तो वो तो एक अच्छा है। अगर आप इस तरह की बात करोगे कि सर ऑब्वियसली मैं भी एक गैरत वाला बंदा हूँ and obviously I will come harder at him, तो वो फिर जाहिर है आपके इंटरव्यू के अंदर उसको एक पॉजिटिव चीज़ नहीं समझा जाएगा।
सर मैं मोहम्मद इब्राहिम हूँ सर, थोड़ा सा मैं बोलना चाहता हूँ।
जी
वो सर ये जो कॉल सेंटर पे मैंने ऑब्जर्व किया इस तरह की उसमें, तो वो अपने साउंड को कंट्रोल रखते हुए कंपनी की पॉलिसी को ही दोहराते रहते हैं।
जी जी बिल्कुल, वो आपको पता है इस तरह की हमने अक्सर रिकॉर्डिंग्स भी सुनी है, अगला जो भी कह रहा हो सर देखें आप इरेलीवेंट बात कर रहे हैं, अगर आपको कुछ जानना है तो बताएं, ठीक है।
जी
कोई इस तरह की बात करके दो से तीन बार कहेगा, वो फिर कहेगा जी कॉल करने का बहुत शुक्रिया। तो इस तरह के लोग समटाइम फनी वे में, टीजिंग वे में, समटाइम नास्टी वे में तंग कर रहे होते हैं, तो वो पेशेंस टेस्ट हो रहा होता है उस वक्त बहुत ज़्यादा, लेकिन ये है कि करना पड़ता है।
जी सर, बस वो फिर वो वही कंपनी की बात को ही वो रूल जो उनको वो एक वो कम्युनिकेशन पे वो सिखाया जाता है उसी को ही वो दोहराते रहते हैं, बस सिंपली साउंड के एंगर को कंट्रोल करते हुए।
यस जी, हाँ जी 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 जी। चले आ, हमारा टाइम फोर थर्टी तक था, किसी ने को करना है तो one last question, otherwise we'll wind up the session.
Olga audio now unmuted.
जी जी,
सोनिया।
हाँ आपकी आवाज़ बड़ी कम आ रही है सोनिया।
सोनिया, आवाज़ बड़ी कम आ रही है।
अब सही आ रही है sir?
जी जी बोलिए।
Sir I am saying that कि अभी रिसेंटली बीच में आई थी नादरा की जॉब आई थी, एक एचआर की और एक असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट।
नादरा की?
तो जी जी, नादरा की, नादरा की।
ओके।
तो मैंने वहाँ अप्लाई किया, उन्होंने कहा कि ये आपका टेस्ट है, आपने इसकी तैयारी करनी है, एमसीक्यूज बेस्ड टेस्ट था और हैंड रिटन भी था।
Sunday
तो मैंने कहा हैंड रिटन तो मैं नहीं कर पाऊंगी, ओके। टाइपिंग का अगर था, चले टाइपिंग, मैं कहा ओके टाइपिंग मैं कर लूंगी, बट मैं तो विदाउट स्क्रीन रीडर मैं नहीं कर पाऊंगी ना, कि मैं मुझे जब वो पढ़ के ही नहीं कोई चीज़ बताएगा तो मैं कैसे करूंगी ना।
हम्म हम्म
तो आगे से वो कहते हैं जॉस क्या है, मतलब मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जो कहते हैं स्क्रीन रीडर क्या होता है, एनवीडीए क्या होता है, जॉस क्या होता है। और वो ऐसे देखते हैं जैसे पता नहीं हम कौन सी दुनिया की मखलूक हैं, हम कहाँ से आए। हमको दस मिनट तो उनको समझाने में ही निकल जाते हैं। फिर कहते हैं अच्छा जो जो एमसीक्यूज बेस वाला है वो कैसे करेंगी, हम पढ़ के बता देंगे, माउस से मतलब कर्सर पे टिक कैसे लगाएंगी।
हम्म
तो मैंने कहा अगर आप क्वेश्चंस पढ़ के भी बताएंगे और आप आंसर, चल आंसर है क्या इसमें से कौन सा आंसर आप, मैंने कहा टिक आप खुद लगा दें, जब आप स्क्रीन रीडर भी मुझे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं तो मैं आपको आंसर बता दूंगी, आप उस पर खुद टिक लगा दें।
हम्म हम्म।
कहते हैं नहीं सॉरी हम ये भी नहीं कर सकते, हम ये भी नहीं करेंगे, हम ये भी नहीं करेंगे, हम आपको राइटर भी नहीं देंगे, हम खुद भी कुछ नहीं टिक करेंगे ना, हम आप आप हमें आंसर भी बताएंगे तो हम खुद भी टाइप नहीं करेंगे। तो मैंने कहा हम यही।
यानी इन सिंपल वर्ड्स वो आपको कह रहे थे कि अल्लाह की कसम हम आपको रखेंगे ही नहीं, बस जाएं आप।
जी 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 बिल्कुल।
मतलब फिर तो यही बात होगी ना। Obviously you come across such unfortunate experiences also कि जहाँ पे आपको फैसिलिटेट ही नहीं किया जाता, जहाँ पे आपकी रिक्वायर्ड फैसिलिटी नहीं दी जाती। You know employers who are not even aware about the needs that we need being visually impaired candidate.
J has left the Humor.
तो ये तो फिर इस तरह के तो अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टेंसेस में हम कुछ भी नहीं कर सकते सिवाय इसके कि हम बाद में कोई कंप्लेन लॉन्च करें या उसको सोशल मीडिया पे डालें या उनकी जो और भी हाई अप्स हैं उनके नोटिस में लेके आएँ। तो उस कि ये इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन है ना बेसिकली।
Zakop.
तो ये इन कंट्रीज लाइक पाकिस्तान इस तरह की होती है। समटाइम ये भी हो जाता है कि इस तरह के भी एक्सपीरियंसेस हमने सुने हैं कि जब उन्होंने देखा at the day of interview कोई स्पेशल कैंडिडेट आया पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो वो उसका इंटरव्यू लेने से इनकार कर देते हैं। So in attitudes, in unacceptable behaviours के बारे में तो नथिंग कैन बी डन, बस अल्लाह से उनके लिए हिदायत मांगी जा सकती है।
जी उसको ये और फिर पूछना कि चलती कैसे हैं, यूनिवर्सिटी कैसे जाती है, यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट दूर दूर होते हैं तो आप कैसे मूव करते हैं। उस टाइम पे सर, उस टाइम पे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, लेकिन ये है कि बस पेशेंस आपको जवाब देना पड़ जाता
नहीं देखा गया आप लोग ना जिसे कहते हैं ना कि ठीक है, आप आप मेंटली प्रिपेयर्ड हुआ करें, ठीक है।
जी।
आप अपने आप को इन चीज़ों के लिए, इन हार्श और बिटर एक एक थोड़े से जो इस तरह के बिहेवियर्स हैं, ट्रीटमेंट्स हैं, उसके लिए मतलब डोंट गेट डिस्करेज, ठीक है। गुस्सा गुस्से को भी काबू में रखें ऐसे चीज़ों में। जिस तरह इंटरव्यू ने कोई ऐसी बात कर दी, हमें लगेगा यार ये क्या ऑफेंसिव किस्म का रिमार्क दे रहा है, ये बात पूछ रहा है, but you have to stay calm. Calmness can actually help you out at the end of the day. बाकी जाहिर है इस तरह की चीज़ें हैं हमारे रीजन के अंदर, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर मोस्टली, तो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स भी आई हैं पिछले दस पंद्रह साल में। स्टिल जो है I think long time to go कि जब हम देखेंगे कि चीज़ें और ज़्यादा डिसेबल फ्रेंडली हो जाएंगी, प्रोफेशनली स्पीकिंग भी और वैसे भी।
Mushroom.
चलें ठीक है, thank you very much everyone and बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का आने के लिए। I hope कि हमारी डिस्कशन से कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा होगा। स्टे पॉजिटिव, स्टे confident.
नहीं सर, थैंक यू, आपने
Beside.
जी फजीलत
इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया, बहुत कुछ सीखने को मिला अल्हम्दुलिल्लाह।
जी,
इंशाल्लाह नेक्स्ट भी अगर आपको इस तरह के
चलें, दैट्स रियली गुड. जी जी, हमारे सेशन होते रहते हैं, इंशाल्लाह मैं बताता रहूँगा आप लोगों को।
सेशंस वगैरह लेंगे तो
Thank you Salman Khan साहब, thank you so much.
जज़ाकल्लाह sir, thank you so much.
Thank you Hammad sir, thank you for being here sir.
Thank you.
J and
Thank you sir, अल्लाह हाफिज़।
Okay जी, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज, have a nice weekend everybody.
Leave meeting button.
अल्लाह हाफिज़।